Subscribe कीजिए Scholar Elite Channel को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट educational videos सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर आज हम पढ़ेंगे gs test series का पार्ट 15। पार्ट 14 मैंने अपलोड कर दिया था, तो पार्ट 15 को हम यहाँ पर देखेंगे, जिसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री और लाइफ साइंस के क्वेश्चंस, जो कि रेलवे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इन क्वेश्चंस को रट लीजिए, जो याद हो जाए अच्छी बात है, एकदम घोंट के पी लीजिए साइंस के क्वेश्चन, क्योंकि जो ये क्वेश्चंस है बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं और इनमें से आने की बहुत ज़्यादा चांसेस हैं यहाँ पर, तो इनको रट लो आप। बात करते हैं हम पहले क्वेश्चन की। तो जो पहला क्वेश्चन हमारे पास है कि निम्न में से कौन सा जरायुज, ठीक है, जरायुज पशु का एक उदाहरण है। तो भैया पहले तो समझ लेते हैं कि जरायुज पशु होते क्या है। तो जरायुज पशु की अगर हम बात करें तो ये जो पशु होते हैं, मतलब जो बच्चे सीधे सीधे पैदा करते हैं ना, अंडे नहीं देते, जो स्तनपायी होते हैं उनकी बात की जा रही है। तो जरायुज पशु वो होते हैं जो आ, मतलब स्तनपायी होते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन है हमारे पास मेढक, शुतुरमुर्ग और सांप, तो ये तीनों अंडे देते हैं। लेकिन ऑप्शन जो फोर्थ नंबर का है वो है कंगारू। तो कंगारू जो है यहाँ पर जरायु पशु का एक उदाहरण है, तो इसका आंसर हो जाएगा कंगारू। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि इंद्रधनुष जो होता है हमारा, ठीक है, तो इंद्रधनुष स्पेक्ट्रम का एक उदाहरण है जो इसके कारण उत्पन्न होता है, मतलब किस प्रकाश के किस कारण से मतलब इंद्रधनुष बनता है। तो ऑप्शन है हमारे पास प्रकाश का परावर्तन है, अपवर्तन है, फिर बहुलित परावर्तन है यानी कि मल्टीपल रिफ्लेक्शन होता है, या फिर प्रकाश का परिक्षेपण होता है। तो भैया यही इसका आंसर है, जो इंद्रधनुष बनता है वो बनता है प्रकाश के परिक्षेपण से। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगले प्रश्न की बात करते हैं, संपूर्ण दहन के दौरान गैस स्टोव बर्नर में उत्पन्न हुई लौ का रंग कैसा होता है। तो भैया जब गैस जलती है, मीथेन गैस जलती है, तो आपने देखा होगा ब्लू कलर का जो है उसमें लौ होता है। तो और कभी-कभी वो येलो जलता है, तो येलो इसलिए जलता है जब उसमें कुछ कचरा आपके बर्नर में आ जाएगा, तो इस कारण से, नहीं तो गैस जो है ब्लू कलर की जलती है। तो ऑप्शन है पीला, काला, नीला, हरा, तो आंसर हो जाएगा नीला। अगले प्रश्न की बात करते हैं, किट रोग या फिर रस्ट जो रोग होता है वो एक फफूंदी बीमारी यानी फफूंद से होता है। तो वो उससे मतलब कौन क्या प्रभावित होता है, गेहूं, केला, साइट्रस या फिर रुई। तो सबसे पहले तो देखो एक क्वेश्चन तो यही है कि किट रोग किस में होता है, ठीक, एक प्रश्न। दूसरा प्रश्न ये बनेगा कि किट रोग या रस्ट रोग जो है वो किससे होता है, फफूंद से, वायरस से, बैक्टीरिया से, मतलब किससे होता है। तो ये फफूंद से होता है। तो एक ये क्वेश्चन बन गया और दूसरा क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया, तो पहला क्वेश्चन का आंसर जो मैंने ये बताया इसका आंसर हो जाएगा गेहूं। गेहूं में ये जो है लगता है, जो कि एक फफूंदीय बीमारी है। तो दोनों क्वेश्चन को याद रखिएगा, पलट के भी वो पूछ सकते हैं।
बिजली के बल्ब में तंतु का ऑक्सीकरण रोकने के लिए इनमें से कौन सी गैर प्रतिक्रियाशील जो है गैस भरी जाती है? यानी कि यहाँ पर बात की जा रही है कि जो बिजली का बल्ब होता है जिसमें फिलामेंट होता है, ठीक है, और फिलामेंट जो है जो टंगस्टन वायर का बना होता है जिसका जो प्रतिरोध उच्च होता है और गलनांक भी उच्च होता है यहाँ पर, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि ऑक्सीकरण को रोकने के लिए जो गैस भरी जाती है वो एक भैया ऐसी गैस होनी चाहिए जो ऑक्सीजन से मतलब किसी भी बाहरी चीज़ से क्रिया ना करे या हीट से क्रिया ना करे, मतलब एक तरीके की गैर प्रतिक्रियाशील होनी चाहिए, है ना। तो कौन सी गैस होती है मेनली? वो होती है आर्गन गैस। कौन सी? आर्गन गैस होती है। वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा का माप कहलाता है, यानी कि जो हमारा वायुमंडल है, वायुमंडल यानी कि जिसमें हमारा वायु है, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, सब चीज़ का मिक्सचर जो है वायु यानी कि एक मिश्रण, तो उसमें जलवाष्प की मात्रा की माप क्या कहलाएगी? आर्द्रता कहलाएगी या फिर तापमान कहलाएगा या वाष्पोत्सर्जन कहलाएगा या वाष्पन कहलाएगा? तो भैया वो ह्यूमिडिटी कहलाती है। हम बोलते हैं ना यार ह्यूमिडिटी बढ़ गई, तो क्या होता है कि नमी थोड़ी सी ज़्यादा होती है और गर्मी भी होती है, जिससे फिर पसीना भी बहुत निकलता है। ह्यूमिडिटी जो अभी का मौसम होने वाला है, बरसात जब शुरू शुरू में होती है तो उसमें क्या होता है, ह्यूमिडिटी ही बढ़ जाती है। अगले question की बात करते हैं कि कौन सी एक दी गई धातु साइकिल में हैंडल बारों के विद्युत लेपन के लिए प्रयोग की जाती है और उसे चमत्कार रंगत देती है, उन संरक्षण से बचाती है? लोहा, जिंक, क्रोमियम या फिर एल्यूमिनियम। तो वो है भैया क्रोमियम। कौन सी? क्रोमियम। निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं, भौतिक परिवर्तन नहीं है पूछा है। कागज का मसलना, कागज का मुड़ना, कागज का जलना और कागज का फटना। कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है पूछा है, नहीं नहीं, ये नहीं वर्ड हम भूल जाते हैं। तो इसका आंसर है यहाँ पर कागज का जलना। तो कागज का जलना जो है यहाँ पर एक भौतिक परिवर्तन नहीं है। ठीक, चलिए अगले question की बात करते हैं कि कपास एक बहुलक होता है जो बड़ी संख्या में ग्लूकोज एकांश में मिलने से बनता है, जिन्हें क्या कहते हैं? ठीक है, अगर हम बात करें तो सेल्यूलोज कहा जाता है या फिर पीवीसी कहा जाता है, पॉलीविनाइल क्लोराइड कहा जाता है या फिर पॉलीएथिलीन कहा जाता है या पीईटी पेट कहा जाता है। तो उसको जो कहा जाता है भैया सेल्यूलोज कहा जाता है। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी भैया? यकृत, लार ग्रंथि या फिर अंतःस्रावी ग्रंथि या फिर पित्त ग्रंथि। तो सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो है हमारी लिवर यानी कि यकृत। अगले प्रश्न की बात करें तो कसकुटा इसका एक उदाहरण है, मतलब आखिर ये है क्या? परजीवी है, मृतजीवी है, स्वपोषी है, आतिथेय है, है क्या? होस्ट है, मतलब है क्या ये? तो ये एक परजीवी है, एक पैरासाइट के रूप में जाना जाता है। डॉक्टर थर्मामीटर को इसमें डुबोकर रोगाणु रहित बनाया जाता है, यानी कि देखिए डॉक्टर थर्मामीटर जो होता है मेनली जैसे मुंह में कोई रख रहा है तो बनी सी बात है कुछ उसमें रोगाणु आ गए, कुछ जीवाणु आ गए, कुछ बैक्टीरिया आ गए, तो उसको आखिर किस में डालेगा जिससे जो है वो उसके जीवाणु रोगाणु मिट जाएंगे ताकि दोबारा यूज कर सकते हो। उबलता हुआ पानी या फिर अल्कोहल में या फिर इसे हिलाते हुए उबलते हुए पानी के बाद अल्कोहल के द्वारा, तो इसको जो है भैया अल्कोहल में डालते हैं जिससे कि ये साफ हो जाता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल है जबकि चंद्रमा पर नहीं है, ऐसा प्रायः किसके अभाव की वजह से होता है? चुंबकीय बल, घर्षण बल, गुरुत्वीय बल या फिर स्तर विद्युत बल। तो ये होता है भैया गुरुत्वीय बल के कारण, गुरुत्वीय बल के कारण ही चंद्रमा पर जो है वायुमंडल नहीं है और जिस कारण से वहां पर आवाज भी सुनाई नहीं देती है। अगले प्रश्न की बात करें तो वातावरण की परिस्थितियों से बचने के लिए हर साल एक विशेष समय के दौरान दूर स्थानों के लिए उड़ान भरने वाले पक्षी कहलाते हैं। कौन से पक्षी कहलाते हैं भैया? प्रवासी पक्षी कहलाते हैं, अनूठे पक्षी कहलाते हैं, लुप्तप्राय पक्षी कहलाते हैं, संकटग्रस्त। तो देखिए संकटग्रस्त तो पक्षी होंगे नहीं, क्योंकि संकटग्रस्त यानी जिन पे संकट का जो है मतलब वहां पर आ गया है या वो खत्म होने वाले हैं। लुप्त प्रजाति के भी नहीं है। प्रवासी हो सकते हैं भाई एक दूसरे जगह से दूसरे जगह पे जा रहे हैं, और अनूठे पक्षी तो भाई जो अनोखे हैं वही हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? प्रवासी पक्षी। प्रवास कर रहे हैं ना, आज यहाँ पर गर्मी है, हमारे मान लीजिए मध्य प्रदेश में गर्मी है तो वो चले गए कश्मीर, फिर कश्मीर में ज़्यादा ठंड का मौसम आया तो ठंड में अपने यहाँ आ गए, थोड़ा कम ठंड, तो ऐसे करके ये प्रवासी पक्षी कहलाते हैं। वैसे ये बहुत लंबे लंबे तक जाते हैं, एक कंट्री से दूसरे कंट्री, कॉन्टिनेंट तक पार कर जाते हैं ये लोग यहाँ पर, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करें, रक्त से सही लवण संतुलन बनाए रखने वाला हार्मोन कौन सा होता है? इंसुलिन होता है, फिर एड्रेनालिन होता है, या फिर एस्ट्रोजन होता है, या थायरोक्सिन होता है। तो रक्त में सही लवण का संतुलन बनाए, सॉल्ट का बैलेंस कौन बना के रखता है? तो वो है एड्रीनालिन। कौन सा है? एड्रीनालिन, इनको याद रखिए। और इंसुलिन क्या है कि भैया जो हमारा अगर इंसुलिन की कमी हो जाए शरीर में, इंसुलिन जो बीटा कोशिका से जो इंसुलिन निकलता है ये कम निकलने लगे तो जो है शुगर की बीमारी हो जाती है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। बीटा कोशिका से इंसुलिन निकलता है, ये भी आपको याद रखना है। अगला question है यहाँ पर कि सब्जियों और फलों के छिलकों, बची हुई खाद्य सामग्री को अपभ्रष्ट होने में लगभग कितना समय लग जाता है? एक से दो सप्ताह, दस से तीस दिन, दो से पाँच दिन या लगभग एक साल। तो इसका आंसर है भैया दो, मतलब एक से दो सप्ताह का समय लग जाता है। अगले प्रश्न की बात करें कि पौधा जो होता है तो पौधे द्वारा जल को बाहर निकालने की क्रिया क्या कहलाती है? बाष्पीकरण, बाष्पोत्सर्जन या फिर अवक्षेपण या फिर श्वसन। तो बाष्प जो है बाष्पोत्सर्जन यहाँ पर कहलाता है, पौधों से जल को बाहर निकालने की प्रक्रिया। तो ये जो है इंपॉर्टेंट question में से एक है। अपशिष्ट जल उपचार में बार स्क्रीन की मदद से इसे हटाते हैं। अपशिष्ट जल, ठीक है, जो अपशिष्ट जल है उपचार में बार स्क्रीन की मदद से इसे हटाते हैं, तो किसे हटाते हैं? तो देखिए सूक्ष्म जीव को, क्लोरीन एवं अन्य रसायन को, प्लास्टिक के डिब्बे, लकड़ी पैकेट को, तेल एवं ग्रीस को, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो ये होता है प्लास्टिक के डब्बे और लकड़ी पैकेट। अगला प्रश्न है, जल से विद्युत धारा को प्रवाहित करने पर जल हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में वियोजित होता है। इसका एक उदाहरण बताना है आपको कि जल है तो जल से जो विद्युत धारा को प्रवाहित किया गया तो जल जो है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में वियोजित होता है। इसका उदाहरण विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव है, विद्युत धारा का तापन प्रभाव है, विद्युत धारा का रासायनिक और चुंबकीय प्रभाव दोनों है। तो ये है आंसर भैया विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव, ठीक है, केमिकल अगर बात करें तो chemical effect of electric current. अगले प्रश्न की बात करें तो एक सैटेलाइट द्वारा कक्षा में घूमने के लिए लगने वाला अभिकेंद्रीय बल जो होता है वो क्या कहलाता है? मतलब जो अभिकेंद्रीय बल है किसके द्वारा दिया जाता है? तो स्थिर विद्युत बल के द्वारा या फिर नाभिकीय बल के द्वारा, चुंबकीय बल के द्वारा या फिर गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा। तो ये दिया जाता है गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा। अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अंतर्जलीय भूकंप शक्तिशाली तरंग उत्पादित कर सकते हैं जो उच्च वेग पर यात्रा करती है, तरंगें कहलाती हैं भैया बवंडर, सुनामी, तूफान या फिर ज्वार। तो भैया सुनामी आती है। सुनामी कैसे आती है? जब समुद्र के तल में अगर भूकंप आ जाए तो सुनामी आती है, ये हमेशा याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन अधिक से अधिक कैलोरी मान देता है? चारकोल, फिर या फिर केरोसिन या फिर एलपीजी या फिर लकड़ी। तो भैया एलपीजी जो है सबसे अधिक जो है यहाँ पर आपको ईंधन आ, मतलब अधिक देता है क्योंकि उसमें कोई अपशिष्ट पदार्थ नहीं बचता है यहाँ पर। अगला प्रश्न है कि विद्या ट्रंक को बाएं से दाएं की ओर धकेलती है तो घर्षण का बल डब्बे पर कार्य करेगा। बाएं से दाएं, देखिए बाएं से दाएं धकेल रही तो घर्षण कैसा काम करेगा? बाएं से दाएं करेगा या दाएं से बाएं की ओर करेगा? दोनों तरफ करेगा, लंबवत करेगा। तो भैया दाएं से बाएं, उल्टा घर्षण हमेशा उल्टा लगता है। आप आगे धकेलोगे तो वो उसको पीछे आपकी तरफ रोक के रखेगा तो उल्टा लगेगा। तो उसने बाएं से दाएं धकेला था ट्रक को और तो घर्षण लगेगा दाएं से बाएं की ओर लगेगा। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। मेनली जो है लोटले घर्षण सबसे कम होता है, लुढ़का दो आप किसी वस्तु को, तो ये भी आपको याद रखना है। चौलाई और घास किसके उदाहरण हैं? फलीदार पौधे के, अनाज फसल के, खरपतवार पौधे के या रोपण फसल के। तो ये है भैया खरपतवार पौधे, ठीक है, बीट प्लांट्स के हैं चौलाई और घास उदाहरण है। युद्ध टैंक जो कैटरपिलर ट्रैक पर चलते हैं जो पहियों पर चैन की तरह कवर लिए हुए चौड़े होते हैं, इसकी वजह से जमीन के साथ संपर्क के क्षेत्र में वृद्धि हो जाती है, जमीन के साथ संपर्क के क्षेत्र में कमी हो जाती है, जमीन पर दबाव में वृद्धि होती है और जमीन पर घर्षण में वृद्धि होती है। तो इसका आंसर है भैया जमीन के साथ संपर्क क्षेत्र में वृद्धि हो जाती है। पूरा जो है एरिया जो मतलब जो चेन होती है उसके कारण पूरा एरिया कवर यहाँ पर होता जाता है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन समाप्त होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज थी पार्ट पंद्रह। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियोस को लाइक करिए, जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मैं और वीडियोस यहाँ पर आप लोगों के लिए बना के लाऊंगा। तो चलिए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और Share करना ना भूलें इस वीडियो को। Thank you. जय हिंद, जय भारत।